सामने लावा ब्लेज 5G लिखा यदर लावा है और यहाँ पर हैस्टेक प्राउडली इंडियन पीछे कुछ हाइलाइट फीचर्स दे रखें जिसके बारे हम आगे बात करेंगे अंदर दिखाओं तो यहाँ पर सबसे पहले हमें सिम्ट रेजेक्ट करने की पीन है इसको निखालता हूँ उफ क्या डिजाइन है यह मोस्ट रफोर्डेबल इंडियन 5G स्मार्ट फोन इसमें कोई कार्ड डिस्काउं इंक्लूट कर नहीं बता रहा हूँ और भाई ब्लेज है तो सेक्सी तो यह फोन हो गई तो यह है लावा ब्लेज 5G स्मार्ट फोन आपको प्ले होता है और इसमें कॉल रिकॉर्डिंग में कोई अनॉंसमेंट वगरा नहीं होती है 128 GB UFS स्टोरिज मिलती है और इस प्राइस में यह फीचर शायद आपको कोई फोन नहीं देता है शायद कि हमें गैरंटी लेता हूं नहीं देता है आप कोई भी चाइनीज स्मार्ट फोन को काफी बना देता है और इसका डिसाइन अमयाओ मुझेंगे में अगर वचारदी इसमेंग की लगता है लेकिन एक करतर आता है निचे बार्हें गता है 100 ब्लक्त कर Whenever और अब्स तो मेरे ख्याल से स्टोरेज का आपको कोई इस्यू नहीं होना से यह फिर भी अगर आपको लगता है तो आप इसमें एक स्टी कार्ड के साथ एक सिम यूज कर सकते हो इसमें आपको साइड मांटेड फिंगर्पिंट सेंसर मिलता है जो क्विकली आपके फोन को अनलॉक कर दे आपको 5G यूज करने में अब इसके डिस्प्ले के बारे बात करूं इसमें आपको 6.5 इंचिस की HD प्लस डिस्प्ले मिलता है जूंकि 90 हर्ट्स रिफ्रेश रेट के साथ आता है जिसके वजह से स्क्रोलिंग वगयरा काफी आपको स्मूध मिलना वाली है तो काफी स्मूध डिस्प्ले होगी और आपको वाइडवाइन एलवन का सपोर्ट मिलेगा तो आप नेट्फ्लिक्स अमजान प्राइम वगयरा देखते हो तो HD में आप कंटेंट देख सकते हो हाई क्वालिटी में आपको मजाना वाला है बागि इसके डिस्प्ले की क्वालिटी शापनेस व और फ्रायमरी और बागी मेक्रोडस मिलतने इसमा आपको वीडियो रिकॉडिंग जञाएक हो ड्याट में जीने का मिलता है तो यहोज वालिट Cordra entertainment गया उन्टार चैयब को चीजे ऐ तो lik करते हैं लेकिन अगर चाथा ना इसकी डैडिकेटिटि केमरा टेस्ट वीडियो बना दो अ पुरी टेस्टिंग करेंग को डीयों को बात करेंगे जो just a पर्फॉमेंस के बारें बात करूँ इससमें डेटयक अधान मिलता है। जो टेस्ट करा उसमें भी काफी अच्छा रिजर्ट मिला है तो देखा जाए यह ब्ले स्रीज का सबसे पावर्फुल स्मार्टफोन है तो परफॉमेंस के मावले में कोई दिक्कत नहीं आना वाले काफी मक्षन यह फोन चलिए गेमिंग वगयरा भी आप काफी अच्छे तरीके और इसमें आपको 12W का एक चार्जर मिलता है जिसको दो घंटे से ज्यादा लग चाहेंगे इसको फुल चार्ज करने में तो डेफिनेटली चार्जिंग स्पीड आपको इतनी अच्छी नहीं मिलेगी टेकिन बैटरी बैक अच्छा मिलेगा क्योंकि इसमें प्रोसेसर इसके बैटरी टेस्ट की अब इसके युई और सॉफ्ट वे बारें बात करो ना इसमें आपको Android 12 मिलता है इन्होंने अपनी थोड़े थोड़े इसमें किस्टमाइज़ेशन कर रखें सेटिंग्स वगारा जो है वह इन्होंनों खुद की दे रखिये और भी अपनी तरफ स लेना पड़ता है YouTube का लेकिन वह काम इसमाँ फ्री में कर सकते हो मैंने टेस्ट करने कोशिश करी फिलाल इसमें नहीं चल रहा है लेकिन इसमें highlight कर रहा है इसके box पर भी लिक रहा है सब जगह दे रहा है किसमें YouTube बैक्डाउंड में प्ले होता है मैंने कमपनी से पूछा उ भी कुछ नहीं कह सकता हूं और इस UI के एक तारीफ करने पड़ी किसमें कोई ads नहीं है और यहां पर फालतों की application प्रिंस्टॉल नहीं आती है सब कोर application है डाइलर हुआ, message हुआ, यह सब applications मिलती है बागी इसका software काफी smooth है यहां पर मैं कोई भी app को open कर रहा हूं, close कर रहा यहां पर कोई glitch वगएरा नहीं मिला, कोई bug वगएरा नहीं मिला, तो मेरे ख्याल से animation वगएरा काफी अच्छी तरीके से काम करती है, processor इसका काफी powerful है, जिसके वज़े से कोई hang वगएरा का issue मुझे नहीं मिला है, बागी इस smartphone का price जो है introductory रखा गया था 9,999 रुपीज, जो क कोई compromise नहीं मिलता है, कोई Chinese smartphone बता दो 5G smartphone जो इस price में आता हो, जो इस price में launch हो आओ, और उसमें ये features मिलते हो, तो definitely ये 5G smartphone में highly recommend करता हूँ, बागी इसकी link मैंने decision में दे रखे है, Amazon सो जागा खरी सकतो, bank offer लगाओगे, तो और इसमें discount मिल जाएगा, 10,000 कुछ का पढ़ ज और ये वीडियो पसन है, तो like कर देना, चनल सब्सक्राइब कर देना, वाइ, टेस्ट उसमें हमाय है,